HELLO BETOOOOOOOOOOOON, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया। तो बेटा आज हम लोग बात करेंगे magnetism में magnetic field on a bar magnet at axial point. यानी बेटा कि एक्सियल पॉइंट कोई Bar Magnet प्लेस्ड है और उसके एक्सियल पॉइंट में कोई कहीं एक पॉइंट है पी, जहाँ पे आप देख सकते हो। फिर हम लोग धीरे चलते हैं बेटा कि एक Bar Magnet है, नॉर्थ साउथ प्लेस पोजीशन है, वो एक्सिस में है, एक दस सपोज एक एक्स एक्स एक्सिस है उसमें प्लेस्ड है, और उसी लाइन में यानी उसी के लाइन ऑफ फोर्स में बेटा हमको एक पी पॉइंट पे यानी उसी एक्सियल लाइन में हमको पी पॉइंट पे magnetic field की इंटेंसिटी निकालनी है। किसके द्वारा? इस Bar Magnet के द्वारा हमको इंटेंसिटी निकालनी है वहाँ पे। तो इस पॉइंट पी पे कितनी इंटेंसिटी होगी, किनके वजह से होगी और कितनी आएगी, इन सब पे बेटा हम लोग चर्चा करेंगे। जैसा कि हम देख रहे हैं कि डायपोल है बेटा, एक डायपोल की तरह वर्क है ना, नॉर्थ साउथ दोनों एक साथ है। और आप देख सकते हो बेटा नॉर्थ का मतलब होता है कि नॉर्थ पोल से फील्ड लाइन क्या होती है, निकलती है। नॉर्थ पोल से फील्ड लाइन क्या होती है, निकलती है। और साउथ पोल में फील्ड लाइन क्या होती है, अंदर जाती है। तो नॉर्थ पोल से जब हमने पी पॉइंट पे फोर्स निकाला, यानी कितना फोर्स लगा इस पी पॉइंट पे, तो जैसा प्लस चार्ज के द्वारा क्या होता था, हमेशा अवे फ्रॉम द पॉइंट जाता था बेटा। यानी जिस पॉइंट पे हमको निकालना था ना इलेक्ट्रिसिटी वाले केस में, कि जब हम किसी पॉइंट चार्ज के ऊपर से जब हमको किसी पॉइंट पे निकालना होता था फोर्स पॉजिटिव चार्ज के ऊपर से, तो हमेशा अवे जाता था। वैसे ही सेम नॉर्थ से निकालना है तो पी पॉइंट पे, तो जो फोर्स होगा वो अवे फ्रॉम द पॉइंट जाएगा, उसका direction away from the point होगा। ठीक, तो ये था नॉर्थ पोल का। क्या होगा बेटा, F N away from the point. और जब साउथ पोल का होता था बेटा, यानी निगेटिव चार्ज का होता था उस केस में, और यहाँ पे साउथ पोल में, इस केस में बेटा टूवर्ड्स होता था, माने तुरंत अपने तरफ आता था। तो इस केस में पॉइंट से क्या हो रहा है, पॉइंट पी से क्या आ रहा है, पीछे की तरफ आ रहा है। ये है बेटा। तो रिजल्टेंट क्या होगा पी पॉइंट पे, वही पी पॉइंट पर रिजल्टेंट ही बेटा हमको डिसाइड करेगा कि हमें क्या लेना है और क्या आंसर हमारा आएगा। ठीक है, चलते हैं बेटा। तो हम लोग बात करते हैं कि फोर्स कितना होगा, force on a point P. तो सबसे पहले हम बात करेंगे बेटा force on exerted by a north pole, या नॉर्थ पोल के द्वारा पी पॉइंट पे कितना हुआ, एफ एन हुआ ना, यानी हम एफ एन निकालेंगे। तो एफ एन कितना होगा बेटा, तो हम निकालेंगे एफ एन की वैल्यू <clears throat> कितनी हो जाएगी बाई कूलम फोर्स, ये हो जाएगा बेटा K Q M by R square. तो यहाँ से यहाँ की दूरी देखो बेटा आर माइनस एल हो गया, क्या है, आर माइनस एल का होल स्क्वायर। अब ये भी थोड़ा सा हम लोग समझ लेते हैं यहाँ पे कि Bar Magnet है, उसका डायपोल लेंथ होता है टू एल, तो एल एल से डिवाइड कर दिया, उसके सेंटर से आधे एल से हम उस पी पॉइंट के बीच का डिस्टेंस ले लिया आर, और एस से लेके पी तक का डिस्टेंस ले लिया बेटा आर प्लस एल। तो इसको भी हम दिमाग में कंसीडर करेंगे, तभी जाके ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। ठीक है, चलिए, तो ये हो गया बेटा K Q M upon R minus L का स्क्वायर। और ये जो डायरेक्शन क्या है, इसका डायरेक्शन है नॉर्थ के अंदर, यानी कि जो एफ एन का डायरेक्शन है वो पी एन के तरफ जा रहा है, ठीक है, हमेशा पी से अवे हो रहा है बेटा, तो यानी पी से अवे हो रहा है नहीं, अवे फ्रॉम पी जा रहा है, ये, ये तो क्लियर है। तो ये वाला केस हो गया पी एन, यानी पी एन की तरफ जा रहा है। और उसी तरीके से एन के द्वारा हो गया बेटा पॉइंट पी पे। अगर हम एस के द्वारा निकालें तो देखना एस के द्वारा अपनी तरफ आ रहा है, तो F S is equal to K Q M और एस से पी का डिस्टेंस देखो बेटा आर प्लस एल है, कितना है आर प्लस एल है, तो आर प्लस एल का होल स्क्वायर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है बेटा हमारा बात करेंगे हम, तो इसका डायरेक्शन क्या हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा आपका, उम, एस, यानी कि ये हो जाएगा पी एस। तो इस वाले केस में देखो बेटा जो डायरेक्शन है वो क्या हो रहा है, साउथ पोल की तरफ आ रहा है, साउथ पोल की तरफ, तरफ सब जा रहा है, यानी कि एस की तरफ जा रहा है। तो आप देख सकते हो कि पॉइंट पी पे एक एफ एन डायरेक्शन इधर जा रहा है और एफ एस डायरेक्शन वापस अपनी तरफ आ रहा है, तो ये हमारा एफ एन हो गया और ये हमारा एफ एस हो गया। जब हम रिजल्टेंट निकालेंगे बेटा, यानी कि resultant force, resultant force on point P, P पे रिजल्टेंट फोर्स कितना होगा, तो वो होगा बेटा हमारा F net is equal to F N minus F S. क्यों? क्योंकि <coughs> F N line of the axis का डायरेक्शन है और एफ एस अपोजिट आ रहा है, और जब अपोजिट आ रहा है तो वेक्टर सम करते हैं बेटा, तो अपोजिट केस में हो जाता है निगेटिव साइन, तो F N minus F S case हो जाएगा। अब रख दो बेटा वैल्यू, तो यहाँ पे हो जाएगा K Q M upon R minus L का होल स्क्वायर, और बेटा ये हो जाएगा आपका minus K Q M upon R plus L का होल स्क्वायर। नेक्स्ट केस में आएगा बेटा हमारा कि, अ, के क्यू एम कॉमन कर लो, तो के क्यू एम कॉमन हो गया, तो यहाँ बचा बेटा one minus one upon R minus L का whole square minus one upon R plus L का होल स्क्वायर। ये वाला केस हो गया बेटा। नेक्स्ट अगर चर्चा करें हम आगे, तो आगे देखेंगे तो ये के क्यू एम है, के क्यू एम, और यहाँ पे ब्रैकेट में ध्यान दें बेटा। तो अब हम लोग एलसीएम ले लेते हैं, अब इसको मैथमेटिकल कैलकुलेशन है, अब इसको सॉल्व करेंगे मैथमेटिकल कैलकुलेशन करके। तो ये हो जाएगा बेटा आपका आर प्लस एल का होल स्क्वायर, और यहाँ पे हो जाएगा बेटा आपका आर माइनस एल का होल स्क्वायर अपॉन ये हो जाएगा बेटा आर माइनस एल का होल स्क्वायर और आर प्लस एल का whole square, R minus L का होल स्क्वायर और आर प्लस एल का बेटा ये हो जाएगा होल स्क्वायर, ये हो जाएगा ब्रैकेट बंद।
आगे जब आप सॉल्व करोगे बेटा, कैलकुलेट करेंगे इसके बाद, इसके बाद जब कैलकुलेट करेंगे ना आप इसको, इसको सॉल्व करेंगे बेटा अलग से एक तरफ कोने में आप इसको रफ सेंस में, तो जब सॉल्व करेंगे तो आएगा बेटा फोर एल आर। आप इसको करके देख सकते हैं बेटा, आर प्लस एल का होल स्क्वायर ओपन कर देना तो R square plus L square plus two L R हो जाएगा, ठीक। आ, मैं आपको करके ही दिखा देता हूँ बेटा, टेंशन ही खत्म, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा हटा देता हूँ यहाँ से कुछ देर के लिए, फिर रखा लगा दूंगा। यहाँ पे मैं आपके लिए बेटा कैलकुलेशन कर देता हूँ सबसे बेस्ट, आप भी खुश और आप भी खुश। तो बेटा हो जाएगा R square plus L square plus two L R. जब आप इसको ओपन करोगे, यानी आर प्लस एल का होल स्क्वायर ओपन करोगे बेटा, तो R square plus L square plus two L R हो जाएगा, और यहाँ पे हो जाएगा बेटा माइनस साइन, और ये हो जाएगा आपका, अ, R square plus L square minus two L R हो जाएगा बेटा, ठीक है। अब जब ब्रैकेट हटाएंगे तो ये जाएगा बेटा R square plus L square plus two L R और minus R square minus L square अब प्लस टू एल आर हो जाएगा, ठीक है बेटा। अब इसमें R square L square R square L square cut जाएगा तो बचेगा हमारे पास फोर एल आर, और आप देख सकते हो बेटा यहाँ पे आया हमारा फोर एल आर। तो ये कॉन्सेप्ट आता है बेटा कि K Q sorry K Q M into four L R upon R square minus L square का होल स्क्वायर। अगर आपको यहाँ पे भी डाउट है बेटा, मैं बता देता हूँ, तो <clears throat> यहाँ पे देखो आर माइनस एल है, हाँ या ना है, और यहाँ पे आर प्लस एल है, ठीक। अब कहोगे सर इस पे स्क्वायर भी लिखा है, मैं कहूँ बेटा स्क्वायर को भी थोड़ा भूल जाओ कुछ समय के लिए, तो स्क्वायर को आप इस बाहर के ऊपर ऐसे ऐसे लगा दो, बाहर सबके ऊपर स्क्वायर कॉमन कर दो, तो ये क्या हो गया आर माइनस एल और आर प्लस एल, और ये बेटा बनता है ए माइनस बी और ए प्लस बी। और जब ऐसा बनता तो होता है A square minus B square, यानी यहाँ से फिर R square minus L square और इसका पावर स्क्वायर, और आप यहाँ पे देख सकते हो बेटा सेम फॉर्मूला आया ना, आया कि नहीं आया। तो ये था बेटा जो कुछ स्मॉल कैलकुलेशंस थे जो इसके बीच में होते हैं और बच्चे इससे घबरा जाते हैं। अब घबरा नहीं बेटा, ठीक है, डट के सामना करना है इसका, ओके। चलिए अब आगे जब चर्चा करते हैं हम लोग तो <clears throat> ये बात कर लेते हैं बेटा कि इसमें का जैसे इसको थोड़ा सा इसको और कर देते हैं ऐसे टू इंटू टू, तो two L into Q M, two L into Q M क्या लिख सकते हैं बेटा, पी एम, पी एम मतलब मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट जो यहाँ पे हमने मेंशन कर दिया, और एक टू अभी भी इसके साथ बचा हुआ है, तो टू के P M into R upon R square minus L square का होल स्क्वायर। नेक्स्ट बेटा जब इसमें हम लगाते हैं केस, एक केस आता है। केस क्या है बेटा, केस है कि जब एल की वैल्यू बहुत छोटी हो आर से, तो आर क्या है, आर देख लो बेटा, आर है मैग्नेटिक सेंटर से लेके और उस पी पॉइंट तक वो आर है, और एल है जो आपका मैग्नेटिक लेंथ है उसका जो वैल्यू है बेटा वो एल है, टू एल के फॉर्म में, तो आधा एल हुआ। जब एल की वैल्यू बहुत छोटी हो आर के मुकाबले, बहुत छोटी हो यानी नेग्लिजिबल हो, तो यानी कि हम इसको एक पॉइंट की तरह डील कर लेंगे, लगेगा कि एक सिंगल पॉइंट है, रहेगा नहीं, पर ऐसा हम मानते हैं केस के तहत कि लगेगा कि वो सिंगल पॉइंट है। और जब ऐसा हो जाएगा बेटा तो उस केस में क्या हो जाएगा, एल हो जाएगा नेग्लेक्ट, एल नेग्लेक्ट हो गया तो टू के P M into R upon ये हो जाएगा बेटा आर स्क्वायर का स्क्वायर, ये हो जाएगा आर का पावर फोर। और आर का पावर फोर का क्या सीन है बेटा, तो आ, ऊपर वाला आर और फोर कट जाएगा, आर क्यूब हो जाएगा, तो नेक्स्ट में बन जाएगा टू के P M upon R cube. और ये है बेटा हमारा magnetic field on a bar magnet at axial point की वैल्यू। ओके बेटा, तो होता है टू के P M upon R cube. तो ये बेटा रिक्वायर्ड फॉर्मूला था। उसके बाद कंडीशन आता है बेटा कि इसका डायरेक्शन क्या होगा। तो डायरेक्शन होता है बेटा जैसा कि डायपोल का डायरेक्शन है, डायपोल डायरेक्शन क्या है, साउथ टू नॉर्थ होता है, dipole direction south to north, south to north ऐसे होगा बेटा। और जो इस एफ नेट यानी जो magnetic field, net magnetic field का जो डायरेक्शन वो कैसा रखा है बेटा, वो आया है टुवर्ड्स एफ एन, यानी नॉर्थ की डायरेक्शन में, उसी डायरेक्शन में आया है, एफ एन के डायरेक्शन में आया है। जब ऐसा हो गया तो दोनों डायरेक्शन क्या होता है, सेम डायरेक्शन हो गया। और जब सेम डायरेक्शन हो गया दोनों के बीच में कितना एंगल बना, जीरो डिग्री। और जब जीरो डिग्री बनता है उसी को कहते हैं बेटा लोग पैरेलल केस। क्या बोलते हैं उसको लोग, पैरेलल केस। और ये कंडीशन ये फॉलो करता है, एक्सियल पॉइंट फॉलो करता है। तो ये था बेटा हमारा रिक्वायर्ड आंसर और रिक्वायर्ड फॉर्मूले विथ Derivations. उम्मीद है कि बेटा आपको समझ में आया होगा, क्योंकि हमने इसको भी अभी इवॉल्व कर दिया बेटा, ठीक है। तो अभी क्या है कि यहाँ पे जो चीज़ बची हुई थी बेटा, यहाँ पे इस वाले केस में, तो इस वाले केस में था बेटा एफ एन और इस वाले में था एफ एस। आप इसको अच्छे से बेटा नोट कर लेना, एकदम डेरिवेशन एक नंबर का है, समझ में आ जाएगा क्योंकि मैंने सब कुछ समझा दिया आपको। कोई भी डाउट हो बेटा डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुले हुए हैं, सॉरी कमेंट बॉक्स खुले हुए हैं, आप उसमें जो चाहे वो लिख लेना, लेकिन देख के लिखना, ठीक है। चलो, तो कोई भी डाउट हो बेटा पूछ सकते हैं। चलते हैं बेटा, जय हिंद, मिलेंगे अगले वीडियो में जिसका नाम होगा इक्वेटोरियल पॉइंट।